हाय फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका फिर से एक बार हमारे डार्क सीक्रेट चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही अमेजिंग रेमेडी लेकर आई हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप रोज वाटर यानी कि गुलाब जल की मदद से अपने चेहरे के सौंदर्य को और ज्यादा बढ़ा सकते हैं और उसे स्पॉटलेस, ग्लोइंग और ब्राइट बना सकते हैं। क्योंकि रोज वाटर सौंदर्य के लिए एक जादू की औषधि है, चाहे आपकी स्किन ऑयली हो, ड्राई हो या फिर नॉर्मल हो, ये हर त्वचा के सौंदर्य को बढ़ाने का काम करता है। क्योंकि गुलाब जल एक टोनर की तरह काम करता है जो आपकी त्वचा की गहराई से सफाई करता है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप रोज वाटर के साथ कुछ चीजों को ऐड करते हैं तो ये आपके चेहरे से pimples, dark spots, sun tan या फिर डार्क सर्कल जैसी प्रॉब्लम्स को दूर करता है और आपके चेहरे को बहुत ही बेदाग और खूबसूरत बनाता है। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा मैं आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाजू के नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगी आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको चाहिए रोज वाटर यानी कि गुलाब जल। सबसे पहले तो आपको एक क्लीन बाउल लेना होगा और फिर आपको इसमें ऐड करना है दो चम्मच मिल्क यानी कि दूध और फिर आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच रोज वाटर यानी कि गुलाब जल। और अब आपको फ्रेंड्स इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। और जब ये अच्छी तरीके से मिल जाए फ्रेंड्स, तब आपको एक कॉटन बॉल लेना है यानी कि रुई और इसे अपने साफ चेहरे के ऊपर इस तरीके से अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, कच्चा दूध और रोज वाटर को एक साथ मिलाकर अपने चेहरे पर लगा लेने से चेहरे के ऊपर से डार्क स्पॉट्स यानी कि पिंपल्स के कारण आने वाले जो भी दाग धब्बे हैं, डार्क सर्कल्स है, वो दूर हो जाते हैं और ये क्लींजर की तरह काम करता है और आपके चेहरे के पोर्स में से डर्ट और गंदगी को बाहर निकालता है, जिससे आपकी स्किन बहुत ज्यादा क्लीन और क्लियर हो जाती है और पहले से बहुत ज्यादा ब्राइट दिखने लगती है। फ्रेंड्स, आपको इसका इस्तेमाल करना है रात को सोते समय। रात को सोने से पहले आपको इसे अपने चेहरे के ऊपर अच्छी तरीके से लगा लेना है और रात भर इसे अपने चेहरे के ऊपर ऐसे ही छोड़ना है। फ्रेंड्स, अगर आप रात भर नहीं रखना चाहते तो दो घंटे के लिए भी आप इसे अपने चेहरे के ऊपर रख सकते हैं और उसके बाद इसे ठंडे पानी से वॉश कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो हो गई एक रेमेडी। अब मैं आपको एक सेकेंड रेमेडी दिखाती हूँ, वो भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। आप इन दो में से किसी भी एक रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके सेकेंड रेमेडी के लिए आपको चाहिए एक चम्मच लेमन जूस यानी कि नींबू का रस। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है सात से आठ ड्रॉप्स ग्लिसरीन।
और लास्ट में आपको इसमें ऐड करना है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वो है रोज वाटर। आपको एक चम्मच रोज वाटर इसमें ऐड करना है। और अब आपको फ्रेंड्स इन तीनों चीजों को अच्छी तरीके से मिला लेना है। फ्रेंड्स, जब ये अच्छी तरीके से मिल जाए तब आपको एक कॉटन बॉल लेना है और इस मिश्रण में इस तरीके से डिप करना है और फिर आपको इसे अपने साफ चेहरे के ऊपर इस तरीके से अप्लाई करना है। और फ्रेंड्स, अप्लाई करने के बाद आपको पाँच से छः मिनट इस रुई से अपने चेहरे को अच्छी तरीके से मसाज करनी है। आप चेहरे को स्टीम लेकर भी इसे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको स्टीम सिर्फ हफ्ते में एक ही बार लेना है, डेली नहीं। तो चार से पाँच मिनट तक फ्रेंड्स अच्छे तरीके से मसाज करने के बाद आपको इसे ओवरनाइट अपने चेहरे के ऊपर ऐसे ही छोड़ना है। अगर आप इसे ओवरनाइट नहीं रख सकते तो दो घंटे के लिए अपने चेहरे के ऊपर इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए और उसके बाद इसे ठंडे पानी से वॉश कीजिए। फ्रेंड्स, मैंने इसमें लेमन को यूज किया है क्योंकि लेमन में ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है जो आपके स्किन को इंस्टेंट ब्राइट लुक देता है, आपके चेहरे पर एक ग्लो लाता है और ग्लिसरीन आपके चेहरे को मॉइस्चर प्रदान करता है। और लेमन और रोज वाटर की मदद से फ्रेंड्स आपके चेहरे से पिंपल्स और दाग धब्बे दूर हो जाते हैं, जिससे आपका चेहरा पहले से बहुत ज्यादा बेदाग और खूबसूरत दिखने लगता है। तो फ्रेंड्स, आप इन दो में से किसी भी एक रेमेडी को जरूर ट्राई कीजिए और अगर आप दोनों भी यूज करना चाहते हैं तो भी आप अल्टरनेट दोनों भी यूज कर सकते हैं। इससे आपके चेहरे का कॉम्प्लेक्शन ब्राइट होता जाएगा और चेहरे से दाग धब्बे वो भी दूर हो जाएंगे, तो आपका चेहरा बहुत ही ज्यादा बेदाग और खूबसूरत दिखने लगेगा। तो आप इसे जरूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ इसका एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे सीक्रेट्स मैं आपके लिए हमेशा लाती रहती हूँ जो आपसे मिस ना हो। तो फ्रेंड्स, मैं अब आपसे मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में एक नए सीक्रेट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना ख्याल रखिए।